एलो फ्रेंड्स आज में आप लोगों के साथ बहुती सिंपल मिक्स दाल रेसिपी शेयर करूगी इसके लिए मुझे चाहिए दूली हुई मों और मलका, एक टमाटर और हाफ प्याज, डाल को मैंने दूखे 10 मिंट के लिए दूखे रख दिया, अब इसमें मुझे टमाटर औ प्याज दे देना है, अब मैं जबी मसाला डालूँगी, पिंच अब चिली पॉडर, हल्दी पॉडर, जीरा, धनिया पॉडर, सॉल्ट अभी नहीं डालूँगी, जब पक जाएगा तब डालूँगी, इसलिए मैंने आधा कब पानी अल्डेटी दे दिया था, भिबने के दे लिए, और मैं थोड़ा सा बानी दे दे, अब मैं इसको दो सिटी दे कर फिर आपको दिखाते हम, बहुड़ू सिटी हो शुपी दे, अब ये ठड़ भी हो चुखी है, मैं शुखाते हूँ, दाणी को दिखाते हैं, दीकल सौफ हुखी है, उप मैं गयास अन देर के, इ अब जितना गारा और पतला लेना उस करना चाहते है दाल को उसे साबसे पानी डालेगा मैं एक ग्लास पानी डालूंगे इसमें बिल्कुल भी कुटी लगना नहीं चाहिए इसका अंदर अच्छा से मैस कर दिजिएगा इसमें मैं सॉल्ट डालूंगे वान स्पून सॉल्ट यह अच्छा से उबल जाए फिर मैं तड़का दूंगे देखिए कितना अच्छा से उबल रहा है जब इस तरीके से उबल जाए तो आप इसको तार दीजिए और जिसमें आप तड़का देंगे वहंडी या पैन चड़ा दीजिए हंडी में पानी ना रहा है बीकुल जब इसमें पानी ना रहा है बीकुल जब इसमें आप मास्टाड ओयल जब मास्टाड ओयल गरम हो जाए तब इसमें आप देखिए इतना साबू जीरा है ये साबू जीरा है ये जी आए पिसमें देखिए उसमें आप आप मास्टाड ओया जीरा है में दे रहे हैं, और हींग, बिल्कुल एक दाना है हींग का, यह देना है, बस, यह क्रैक हो जाए, फिर आपको इसका अंदर डाल डालेगा, गैस बॉज़कर करके आप इसका अंदर डालेगा, अब ने आपको सर्फ करके दिखा रहे हैं हमारा मूं मलका डाल रेडी है गरम गरम राइस और चपाती नन रूटी इसले साथ भी आप सर्फ कर सकते हैं बहुत टेस्टी छुट बच्छी को सूप जैसा दीजिए अगर आप दों को मेरा रेसी पसंद आए तो लाइक सब्सक्र साइब तम इस यारूर कीजिए तंसक्राइब आचिए